नमस्कार मैं कशिश और स्वागत आपका नेक्स नाइन न्यूस में राहूल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा उद्धा प्रदेश से भी होकर गुजरेगी यूपी में कॉंग्रेस की और इस यात्रा के स्वागत की तैयारय भी की जा रही है इसी को लेकर आज कॉंग्रेस के वरिशनेता सल्मार कुर्शिद और नसीमुद्दीन सिद्धिगी नेकारेकरताओ से सहरनपूर सरकेट हाउस में बैठक की थी बारत जड़ो यात्रा के कारेकरम कुलेकर सल्मार कुर्शिद ने कहा कि उतर प्रदेश में आने वाली स्यात्रा कुलेकर हम तैयारी कर रहे हैं हमारे कारेकरतों में उच्सा है हम जादर से जादर लोगों को जोने की कोशिश कर रहे हैं नोंने कहा कि जब राहूल गांदी उत्रप्रदेश में आये तब हम ये दिखाना चाहते हैं कि हमारे पास यहां कितना संख्या बल है लोगों का उन से जड़ाव कितना हुआ है दिल से लोग उनका स्वागत करना चाहते हैं बड़ी उमीदों के साथ उत्रप्रदेश में उनका आगमन होगा इसके लिए हम बैठ कर लोगों के साथ बात कर रहे है प्रांधिया देख्षयों से चर्चा कर रहे है ताकि यात्र में किसी चीज़ की कमी न हो बाइस दिसंबल को राहुल गांदी यात्रा के साथ उत्रप्रदेश आएंगे हम लोग मिलकर उनका स्वागत करेंगे उसके बाद हम आगे का कारेकरम को टैब ही करेंगे नगर निगम चुनाव के तयारे और आमादमे पार्टी से मुकाबले को लेकर उन्होंने कहा कि हार और जीत की बात हम नहीं कर रहे है जो पार्टी पॉलिटिकल पार्टी होती है उनका लक्षय अंतता चुनाव जीतने का होता है लेकिन जुनाव में जीत और हार के बहुत सारे कारण होते है लोग कहते हैं कि भारती जिनता पार्टी बहुत मजबूत है तो हिमाचल में क्यों हार गई अगर बहुत मजबूत है दिल्ली में उतर राज है वहां क्यों हार गई जिन सीटों पर आप हमको खड़ा नहीं होने देती थी वो सीट हमने कैसे जीत ली वो सीटे जहाँ पर लोग माते थे कि कॉंग्रेस पार्टी का कोई वर्चास नहीं है वो सीटे हमने कैसे जीत ली यह जीत और हार चलती रहेगी लेकिन अभी संगर्टन यात्रा को प्रात्मे कुशीद ने कहा प्रेंका गांदी का जादू हिमाचल में चल गया यहां नहीं चला तो पूछना यह चाहिए कि जो यहां नहीं चला हिमाचल में कैसे चल गया कई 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 ऐसी परिस्तित्या है जिनको हमें ठीक करने के लिए प्रयास करने होंगे वह चल रहे है इमरान मसूद के पार्टी छोड़ने पर कुशिद ने का कि हम में आप मेरे से पूछ सकते हैं कि मैं पार्टी में क्यों हूँ क्योंकि मुझे पार्टी से प्यार है पार्टी ने हम सबको सम्मान दिया है हमको एक आतम श्वास दिया है इसलिए हम एक साथ है जो गया है उससे पूछो क्यों जितना मैं समझता हूँ जितना मैं पार्टी को मैं जानता हूँ हो सकता है वो ना जानते हो किसी के आने से कोई प्रभाव पढ़ा है तो जाने से कोई प्रभाव पढ़ सकता है प्रेंका गांदी की क्या भूमी कर सकते हैं यहां पर प्रेंका गांदी की क्या कुछ भूमी कर रहेगी कुछ पहले भी सचन परेड़ के साथ चुनाव किसमे आई थी अब क्या भूमिका रहेगी सवाल बन रहा है और कुछ खास संदेश भी आपर भेजे जा रहे है जिस तरके के कयास लग रहे है लेकिन अब आपकी क्या रहा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं बाकी खबरों कले देखते रहे हैं